प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी के हाथो उद घाटित श्री काशी विश्ना धाम के प्रसम चर्ण के पवस्चात बाबा धाम से गंगा धार को एका कर कर रहे गंगा चोर पर बन रहे द्वार Gateway of Corridor को महाशेवरात्री से पहले श्रधानूं के लिए खोल दिया जाएगा नमस्कार मित्रों, इंडियन SRJ पर आप सभी का स्वागत है मित्रों भारत वर्ष में संचालित विकास पर योजनाओ तथा धार में कि स्थलूं पर हो रहे विकास कारियों के महत्तोपुल्ण जानकारी प्रदान करने के क्रम में आज हम आपको छ्रीकाशी विश्ना धाम करड़ोर के द्विती चर्ण के निर्माल कारी की विशिज ग्राउंड रिपोर्ट के अंतर गते आपको एक्स्क्लूजिव ड्रोन व्यू दिखाएंगे तथा धरातल पर हो रहे बाबा धाम में जिल्ण धार कारी वो कोरिडर निर्माल की वर्तमान परिस्थिती की जानकारी भी देंगे तथा बताएंगे कि कैसे होने वाली है लाकों भक्तों की मनुकामना शेगर ही पूरी तो मित्रों अलोकिक धाम के निर्माल कारे के आप साक्षी बनें एवं संपुर्ण जानकारी पाने के लिए वीडियो को उन्ततक अवश्य देखें मित्रों वीडियो में आगे दी जानकारी जदी आपको पसंद आये तो वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें तथा चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे मनोबल में वृद्धी करें चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं श्री काशी विश्ना धाम के प्रथम चर्ण के पस्चात दुती चर्ण के अंतरगत अब गंगा द्वार से प्रवेश की प्रतिक्षा भी समाप्त होने जा रही है महाशेवरातरी पर इसे श्रधालवों वोपरेटिकों के लिए खोल दिया जाएगा आपको हम गंगा किनारे बन रहे गेटवे ओफ कोरिडोर के ड्रोन व्यू दिखाते हुई बता दें कि इसके खुलने के साथ ही जल मार्ग से भी आवगमन आरम हो जाएगा जो की वर्तमान समय तक नहीं है कारण यह है कि चलासें से लेकर ललिता घाट तक जेटी वो प्रविश मार्ग का निर्मालकारे संचालित है जो की अब लगभग पूर्ण होने को है यहाँ पर बनाई गई जेटी भी नाव बज़णों के ठैराओं के लिए शीगर ही तयार हो जाएगी गंगा द्वार पूरी तरह से आकार पाच चुका है और इसी पर घाट तक सिढ़ियां बनाई जा रही है तो जेटी की फर्ष पर केवल पत्थर वर रेलिंग लगाई जानी शेश है इसे इसी महा पूरा कर लेने का लक्षे रखा गया है ताकी एक मार्च को बाबा के विवाहुच्चो पर उपर जब श्रधालू आये तो गंगा मार्क से होते हुए सीधे बाबा धाम पहुँचे जानकारी के लिए बता दी कि विश्ना धाम के नव्य भव्य परीसर का लोकारपण प्रधान मंतिर नरेंद्र मोदी ने 13 दिसंबर को किया था इसकी पश्यात गोदोलिया गेट, धुंडी राज गलेज द्वार वो सरस्थी फाटक से मंदिर चौक तक श्रधालूं को प्रविश्भी दिया जाने लगा इसके साथ ही गंगा गेट, सीढ़ी, रैंप भवन समेत विस्तारित कारियों में गती आई गंगा द्वार को चुनार के नकाशित और गुलाबी पत्थरों से पूरी भविता के साथ हाकार दिया गया है लोकारपण के समय इसका धाचा ही कीवल तयार हो पाया था गंगा के जैलिस्तर बढ़ा होने से सीढ़ी वजेटी में विलम हुआ परन्तु अब सीढ़ी भी उपर से नीचे की ओर बनाई जाने लगी है वहीं 55 मीटर लंबी जेटी भी लगबग तयार हो चुकी है बता दें की मने करने का से ललीता घार तक 20-10 मीटर तक गंगा में चोड़ाई पहले ही बढ़ा ली गई है इस पर अभी पत्थर लगाया जाना शेश है कारदाई एजेंसी लोक निर्माण विभाग के अनुसार विस्तारित कारियों में चाहर दिवारी, ब्लॉक फोर, कैफे भवन आधी का स्ट्रक्चर तयार हो गया है इन्हीं फाइनल टच दिया जाना शेश है सीढ़ी और जेटी भी फोरोरी में पुरी तरह से तयार कर ली जाएगी वहीं 45 मिटर लंबे और 8 मिटर चौड़े रैंप भवन के लिए डायाफ्रॉम वाल भी बन गई है धलाई के साथ ही इसमें भी और तेजी आ जाएगी हालांकि रैंप भवन वो सीवेज पंपिंग स्टेशन पूरा करने में पूरा मार्च लग जाएगा अर्थात गंगा द्वार में बाधा सोरूप दिख रहे पंपिंग स्टेशन को हटने में अभी एक माह और शेश है सबसे बड़ी बात यह हैं कि महा शेवरातरी पर श्रधालू गंगा द्वार से सीध्ध भी अभ पूरी हो सकेगी धाम के लोकारपन के परिशाद धाम में आने वाले श्रधालू यहां की सुन्दर्था को अपने कैमरे में कैद करने से वंचित थे परंतु गंगा द्वार से प्रवेश मिलने के पस्षात अब श्रधालू मंदिर चौक तक मोबाईल ले जा सकेंगे मंदिर प्रशासन ने श्रधालू को मंदिर चौक तक मोबाईल ले जाने की छोट दे दी हैं और सोलव फरवरी से श्रधालू गंगा द्वार से मुबाइल लेकर मंदिर चौक तक जास सकेंगे जलासिन घाट पर बनी सीडियों की माध्यम से भक्त बाबा धाम में पहुचेंगे वहां से मंदिर चौक से होते हुए सरसोती फाटक के पास से बाबा की गर्बगरी परिसर में प्रवेश करेंगे इस समया वधी में मंदिर चौक तक लोग मुबाइल फोन और अन्नी समान ले करके आ सकते हैं लोकारपण के समय प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने ललिता घाट पर इस्नान करने के पस्चाथ गेटवे ओफ कोरिडोर से ही धाम में प्रवेश किया था पीम मोदी ने लोकारपण के पस्चाथ लोगों को समगोधित किया था श्रमीकों पर फूलों की वर्षा की थी और उनके साथ सेल्फी ली थी बतादें की गंगा द्वार से धाम में प्रवेश के समया वधी में पढ़ने वाले आसपास के अन्य सभी भवनों में अभी प्रवेश नहीं होगा वरानसी गैलरी, म्यूजियम, कैफे, वैदी के केंदर सहित अन्य सभी भवनों का अवंटन आचार सहीता लगने के कारण से अभी नहीं हो सका है चुनार के गुलावी पत्थरों की आभा से चमक रहे बाबा के धाम में प्रवेश के लिए तयार गंगा द्वार घाट अब नए आकरशन का केंदर बन चुका है गुलावी पत्थरों पर नकाशी कर इसे पूरी भविता से अकार दे दिया गया है धाम के लोकारपन के समय में द्वार का किवल धाचा ही तयार हो पाया था जो की अब जाकर के पूर्ण हो सका है बता दें कि धाम के दूसरे चर्ण का कारे तेजी से चल रहा है और अधिकांज धाचे बन करके तयार हो चुके है गंगा घाट पर गेटवे ओफ कोरिडोर के बाहर रैंप भवन का आधा कारे पूरा हो चुका है इसके साथ ही अंडरग्राउंड सीविज पंपिंग स्टेशन में भी मार्च तक का समय लग जाएगा इसके अतरिक्त हम आपको ग्यानवापी गेट के समीप हो रहे कुछ निर्माण कारियों को दिखाने का प्रयास करते हैं आप देख सकते हैं कि यहां पर मार्बल कटिंग आधी का कारिय संचालित हैं जिसमें कि कई श्रम्य के सलंग्न हैं बताने कि यह किया है स्थान ग्यानवापी के मूल विशेशुर मंदिर के अतिनत निकट का क्षेत्र हैं अर्थाद जिस काशी विश्यश्वर के मूल मंदिर को मुसलिम आकरांता और अरंग्जेव ने तुडवा दिया था जिसके उपर आज भी विवादित धाचा खड़ा है इसके अतरिक्त बता दें कि धाम के प्रविश द्वार के दूसरी ओर भी छोटे छोटे मंदिरों का निर्माणकारी संचालित है जिसमें की उत्खनन में प्राप्त मंदिरों के विग्रहों को इस्थापित किया जाएगा हम आपको यह सभी द्रिश्य विस्तार से दिखाने का प्रयास करते हैं करते हैं शीव भक्तों के लिए गंगा धार से गंगा धर के धाम तक कमार्ग सुगम होगा माग पूडिमा से श्रधालू अब श्रीकाशी विश्ना धाम में गंगा द्वार से प्रविश्कर सकेंगे मंदिर प्रशासन और कारदय संस्था ने गेटवे अफ करड़ो को 16 फरवरी से खोलने के तैयारियां तेजगर दी है इसके साथ ही गंगा की धारा से बाबा के धाम का सीधा मार्ग भी खुल जायेगा श्रधालू जलासन घाट पर बनी सीधियों की माध्यम से धाम में प्रविश कर सकेंगे मंदिर चौक से होती हुए सरसुती फाटक पर सुरक्षा जाच की पस्षाथ श्रधालू को गरब्री में प्रविश के अनुमती होगी वर्तमान में गंगा तट्ट से मंदिर चौक तक अभी केवल आने जाने के लिए ही मार्ग खोला जायेगा श्रधालू आस पास के भावनों में प्रविश नहीं कर सकेंगे घाट से मंदिर चौक तक श्रधालू अपना समान मुबाइल वग कैमरा ले जा सकेंगे मुबाइल वग कैमरा रखने के लिए गंगा द्वार से चौक तक अलग-अलग इस थानों पर वेवस्था किया जायेगा मंदिर चौक से भक्त सरसुती फाटक पर जाच कराने के पस्चात मंदिर में प्रवेश करेंगे और दर्शन के पस्चात मंदिर परिसर के पूरवी गेट से बाहर निकलेंगे प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी के ड्रीम प्रोजेक्ट श्री काशी विश्णधाम के लोकारपण के पस्चात यहां आने वले श्रधानों के संख्या में भारी बढ़ोतरी हुई है मंदिर के बाहर ही मुबाइल फोन जमा करा लेने के कारण से यहां की सुन्दर्ता को कैद करने और सेल्फी की कामना पूरी नहीं हो पा रही थी इस कारण से अब मंदिर प्रशासन ने मंदिर चौक तक मुबाइल फोन ले जाने की छोट दे दी है 16 फरवरी से गंगा द्वार से श्रधालू का प्रविश आरम हो जाएगा मित्रों यदि आपको वीडियो में दी हुई श्री काशी विश्नधाम कोरिडोर के निर्माणा कारे की विश्रीज जानकारी पसंद आई हो तो हर हर महादेव कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें एवं यदि कोई सुझाओ हो तो वह भी बताएं इसकी अतरिक्त यदि आपने दर्शक हैं अथ्वा भी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर हमें कृतग्ये अवश्य करें तथा हमारे परिवार में सम्मेलित होने के लिए चैनल के डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध लिंक के माध्यम से वाट्सेप वर टेलीग्राम आदी में जुड़ें एवं आगे आने वाले वीडियो पर अपनी राय दें तथा वीडियो में भागिदार बनने का अवसर भी पाएं फिर मिलेंगे हम नई वीडियो में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए जैहिंद हर हर महादेव